एसीबी में किसी IAS अधिकारी की शिकायत कर ट्रैप करवाना किस तरह से एक परिवादी को भारी पड़ रहा है, इसकी बानगी बारा कलेक्टर इंदर सिंह राव के ट्रैप मामले में देखी जा सकती है। पूरा मामला बारा में petrol pump की NOC जारी करने की एवज में घूस लेने के मामले से जुड़ा है, जहां 10 दिसंबर 2020 को एक लाख चालीस हजार की रिश्वत लेने के एक आरोपी में कोटा एसीबी द्वारा ट्रैप किए गए बारा के तत्कालीन कलेक्टर IAS इंद्र सिंह राव के पीए महावीर प्रसाद की गिरफ्तारी के बाद पूछताछ में IAS इंद्र सिंह राव की मिलीभगत के सामने आने के बाद गिरफ्तार कर जेल भेजने से जुड़ा है। तत्कालीन कलेक्टर IAS इंद्र सिंह राव की गिरफ्तारी के बाद अभी तक इस पूरे मामले में परिवादी petrol pump संचालक गोविंद सिंह यादव न्याय के लिए दो विभागों के बीच चक्कर काट रहे हैं। पूरा मामला petrol pump की लीज डीड के निष्पादन से जुड़ा हुआ है, जहां मामले को पांच महीने बीत जाने के बाद भी परिवादी गोविंद सिंह यादव लीज डीड के निष्पादन के लिए लगातार प्रशासन के चक्कर लगाकर दर दर भटक रहा है। परिवादी के दबाव बनाने के बाद मामले को लेकर वर्तमान जिला कलेक्टर petrol कंपनी को पत्र लिखा गया है, जहां एक महीने में लीज डीड के निष्पादन के लिए कंपनी को कहा गया है। तो बता दें कि जिला कलेक्टर द्वारा कंपनी को पत्र लिखे गए हैं, दो महीने हो गए ये पत्र लिखे, मगर अभी तक लीज डीड का निष्पादन कंपनी के द्वारा नहीं किया गया है। वहीं petrol pump कंपनी द्वारा छिपा बदौड़ तहसीलदार को पत्र लिखा गया है, जिसमें राशि बताने के लिए कहा गया है। तो वहीं परिवादी को अपने स्तर पर राशि का पता करने के लिए भी कंपनी द्वारा कहा जाता है। परिवादी गोविंद सिंह यादव का कहना है कि उसके खिलाफ सुनियोजित तरीके से इस मामले में दोनों विभागों द्वारा करीब पांच महीने बीत जाने के बाद भी लीज डीड के निष्पादन की प्रक्रिया नहीं की जा रही है। परिवादी कई मंत्रियों और सचिवालय के कई बड़े अफसरों से न्याय की गुहार लगा चुके हैं, मगर अभी तक आश्वासन के सिवा उन्हें कुछ नहीं मिला है।
संपूर्ण प्रक्रिया लीज डीड, उस भूमि के निष्पादन की लीज डीड की संपूर्ण प्रक्रिया आज उस केस के अंदर घूसकांड में जो जिला कलेक्टर बारह तत्कालीन जिला कलेक्टर इंद्र सिंह राव जी जो पाँच महीने से जेल के अंदर बंद हैं, उसके बावजूद भी आज तक इस प्रकरण में लीज डीड अभी तक भी निष्पादन नहीं हुई है। जिला कलेक्टर ने कंपनी को लेटर लिखा हुआ है कि आप एक महीने के अंदर इसकी लीज डीड निष्पादन करवाएँ। जिला कलेक्टर को भी लेटर लिखे हुए दो महीने हो गए हैं, परंतु कंपनी के द्वारा अभी तक लीज डीड निष्पादन।